हेलो स्वीटहार्ट, स्वागत है आप सबका मेरी यूट्यूब चैनल पे। और फर्स्ट शुरुआत होती है, मैं और मेरे लड्डू सोना सो रहे थे। वैसे आज हमारे घर आए थे महाप्रभु, और यहाँ देखिए यहाँ पे क्या चल रहा था, कभी खुशी कभी गम का सीन। और यहाँ लीजा बोल रही थी कि मुझे दिखाई नहीं दे रहा था, तो मैं इसे भी दिखा रही थी। और क्या कर रहे थे हम सब मुझे खुद भी नहीं पता, और बाकी सब बहुत लोग मिसिंग है, वो धीरे धीरे आप देख ही लेंगे। और हम सब बैठ के गपशप मार ही रहे थे कि बाहर से बुलावा आया, अभी भोग लगेगा तो सबको आरती के लिए बाहर जाना है, तो हम सब चले आए बाहर। और यहाँ पे गाना स्टार्ट भी हो चुका है। आज की ब्लॉग है थ्री इन वन, मतलब मैंने थ्री डेज का मिलके एक ब्लॉग बनाया है, पर क्या ही करूँ, मतलब इतना थोड़ा थोड़ा पार्ट कलेक्ट किया है कि एक दिन का एक ही ब्लॉग बन ही नहीं पा रहा था, इसलिए थ्री इन वन कर दिया। कैसा लगा मेरा आइडिया? आरती हुई ख़त्म, अभी प्रसाद खाने का टाइम है और हम सब यहाँ बैठ गए हैं। और पॉपी यहाँ पे ब्लॉगिंग कर रही थी, पता नहीं क्या दिखा रही थी, मुझे खुद भी नहीं पता, और मैं बातें करने में व्यस्त थी। हमारे में जिसे हम कहते हैं वैष्णव सभा, मतलब इस दिन महाप्रभु हमारे घर आएंगे और पूजा होगी। और आज हम हमारे दादाजी को मरे हुए सोलह या सत्रह दिन हो गए हैं। और सिर्फ यही नहीं, हम घर आए मेहमान को भी नहीं छोड़ते। पॉपी कब कैमरा लेकर इनके पीछे चली गई मुझे खुद भी नहीं पता। और इनको देखिए खाने में परेशान कर रही थी। फिर यहाँ हमारी भाभी जी है, वो इन पॉपी को खिला रही थी, पर वो मुझे साउंड से पता चला, पर साउंड मैं नहीं दे पाई क्योंकि पीछे कोई गाना बजा रहा था, तो कॉपीराइट आने का टेंशन है। वीडियो हो रहा जिया जिया और बाबा पॉपी। सबका प्रसाद खाना हुआ ख़त्म और अभी टाइम है महाप्रभु के अपने घर जाने का, मतलब अभी महाप्रभु को लेकर चले जाएंगे जो वैष्णव आए थे वो। और उससे पहले सारे घर में महाप्रभु को लेके घूमेंगे। कुछ रिवाज है, मुझे ज़्यादा कुछ तो नहीं पता। और ये सब स्टार्ट हुआ था पर मैं यहाँ पे नहीं थी, ये ब्लॉग जिया बना रही थी, कैसे बनाई मुझे खुद भी नहीं पता।
यहाँ पर महाप्रभु को सारे घर में घुमा रहे थे ताकि सारे घर में सुख शांति बने रहे। और पीछे मेरी माँ, चाची सब लोग हैं और हमारे अंकल है। और अभी टाइम है, फाइनली महाप्रभु चले जाएंगे और गाड़ी में बैठे इस टाइम मतलब बहुत ही दुख हो रहा था, कोई कोई तो रो भी रहा था।
यो पापली पाम्मी ओए
ये ब्लॉग बहुत ही पुरानी है, सोचा अपलोड करूँ कि नहीं करूँ, फिर सोचा मैं कर ही देती हूँ। यहाँ पे महाप्रभु को विदा करके हम आ गए घर और यहाँ जो जिया रोने की ढोंग करने में व्यस्त थी और मैं इसे समझा रही थी, मतलब नाटक ही कर रहे थे। और आज के दिन की समाप्ति ही पे करते हैं, मिलते हैं next day.
I will make vlogs. Welcome to my house. Welcome to
Welcome to
बारिश में नहाना है, गटर के पानी।
मेरे हाउस से जल डूब गया।
आप लोग आप लोग अपना अपना एक्सपीरियंस बताइए।
दीमूनी हाउस से जल डूब गया। हाउस से जल डूब गया। मैं क्या करूंगा? मैं घुमाऊंगा क्या?
कल आए थे हमारे घर में महाप्रभु, मतलब वैष्णव सेवा थी। और नेक्स्ट मतलब इस रात इतनी बारिश हुई, इतनी बारिश हुई कि हमारे घर से पानी ही पानी हो गई। Thank God कि कल ये सब नहीं हुआ, नहीं तो घर में सारे मेहमान और ये सब होता तो कितना बुरा दिखता सब कुछ।
आप कुछ कहना चाहेंगे?
मेरे हाउस की क्या नाम है मैं नहीं जानता हूँ। हाउस हाउस
चलो मैं तुम्हें बाहर लेके चलती हूँ।
चल बाहर लेके जाता हूँ।
हटा दो, हटा दो। हम लोग अब बाहर जाता है और बाहर जाके मैं, मैं के ब्लॉग में।
और ये देखिए हमारे बुआ जी कैसे पोज देकर खड़ी है और यहाँ से मतलब नाले के पानी हमारे घर के अंदर गए, इतना गंदा लग रहा था, पर हम सारे कज़न इतने एंजॉय कर रहे थे कि इतना गंदा पानी है ये हमें समझ ही नहीं आ रहा था। और पूचू को मतलब कहते हैं ना सोने पे सुहागा, वो वाला चीज़ हो गई थी उसके साथ, कूद रही थी पानी में, नाच रही थी, क्या कर रही थी, हम इसे संभाल ही नहीं पा रहे थे।
ब्लॉक है मेरे पास। हाउस का घोड़े
अच्छा हो तुम्हें तो हाँ।
घोड़े डूब गए जल। मैं क्या किससे घुमाऊंगा? बारिश का जल लूंगा।
और उसके बाद
मैं घुमाऊंगा पफली घारे घुमाऊंगा।
फोड़बे,
तो मैं एक पियरसन हूँ, मेरा नाम है पियरसन। मेरे सात बछर है, सात नहीं एक बछर है।
हाँ फोड़बे पूछू स्लिप काटबे
प्लीज चलो मेरे साथ बाहर, मेरे ही घर घर के अंदर देखें क्या जल मेरे पास
घर के अंदर।
हो यहाँ पे पानी ही पानी है,
पानी पानी बढ़ती है, मेरे बेटी नहीं देता है। चलो
हो यहाँ पे इतना पानी है,
इतना पानी है,
हो यहाँ पे कल पूजा हुआ था,
पूजा हुआ था,
और यहाँ पे पानी हो गया है।
देखा, ये देखा,
इधर देखना स्लिप कर। देखिए सब कितने इंजॉय कर रहे थे, पर काम कितना बढ़ गया है सिर्फ हमें ही पता है, क्योंकि रात में है मास परसों और आज दशमी भी है। आज दशमी है, हमारे घर के सामने से ही माँ को लेकर जा रहे थे, हम तो नहीं जा पाए तो यहीं से माँ को प्रणाम किया।
खाते वक्त उठाना नहीं चाहिए।
पॉपी पेमेला पेमेला। और अब तक मैं ब्लॉग इसलिए नहीं बना पाई क्योंकि मैं और मेरी बहन पैकिंग करने में व्यस्त थे, मतलब सब कज़न्स भी पैकिंग करने में व्यस्त थे। वो सब चले जाएंगे अपने घर, मैं माँ और मेरी बहन जाने वाले हैं मामा के घर, क्योंकि हमारे मामा आए हैं और हम कुछ दिन वहाँ रहेंगे, फिर आएंगे घर पे। आप सबको पता है अभी रात के एक या डेढ़ बज रहे थे और हम सब बैठ के खाना खा रहे थे। ये थोड़ी कैमरा शाई है और सब पोज देने वाले, और लीज़ा तो कैमरा से इरिटेट ही हो जाती है। रात के बारह बारह बजे काल भैरव को थाली लगाया जाता है और फिर खाया जाता है। तो आज की ब्लॉग की समाप्ति ही पे होता है, मिलते हैं नेक्स्ट डे। रात को हम सोए थे ढाई बजे, सुबह उठ गए साढ़े चार बजे क्योंकि हमें ट्रेन पकड़ना था। और उठ के सब कुछ ठीक किया और हम सब जा रहे थे, मतलब हमारे बुआ लोग अपने अपने घर जाने वाले हैं और हम जाने वाले हैं मामा के घर, इसलिए हम सब साथ में ही निकल गए। सब अपने अपने स्टेशन पे उतर जाएंगे, पर हमें ज़्यादा दूर जाना है। और कज़न साथ हो तो ट्रेन जर्नी भी बहुत मस्त हो जाती है। हम सब इतने इंजॉय करके गए हैं कि आप लोगों को पता नहीं सकते। कोई ब्लॉग देखे या ना देखे, जूही हर रोज़ ब्लॉग देखती है। और इतने दिन हम साथ रहे तो जाने के बाद सबको बहुत ज़्यादा मिस करेंगे। हमारा स्टेशन यहीं पे आ गया तो हम उतरने वाले हैं। टाटा
जिया, टाटा।
सबको अलविदा कह के हम आ गए मामा के घर। और आते ही रात में मामा और बड़े मामा, नयन भाई बहन हम सब मिले घूमने के लिए, क्योंकि हम पूजा नहीं घूमने। वहाँ छोटे मामा और बड़े मामा बैठे हुए हैं और नयन विशाल साथ में बैठे हैं। और वो है हमारी कज़न रूपू और टुशु तुलू नहीं आई। मैं सो रही थी और मुझे उठा कर लाए साथ में। और यहाँ पे देखिए बड़े मामा और नयन को खिला रहे थे और विशाल कैसे सर हिला रहा था। और फिर बड़े मामा ने सबको भी खिलाया था, मतलब विशाल को। और हम सब अपना अपना खाने का वेट कर रहे हैं। खाना आते ही खाकर हम जाएंगे घर।
आज की इस ब्लॉग को यहीं पे करते हो समाप्त। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। दुआ में याद रखना। हर हर महादेव।